Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, यह न्यू प्रैक्टिस का सत्ताईसवां वीडियो है। मैं M P वर्ग two three U P T G T P G T U P L T grade B P S C T R U four and and सभी Physical Education कंपटीशन एग्जाम के लिए डेली बेसिस से प्रैक्टिस करा रही हूँ। दोस्तों, डेली या प्रैक्टिस करने से आपको बहुत लाभ होगा, लगातार में बहुत शक्ति होता है। एंड थ्योरी सेशन देखना चाहते हैं तो चैनल की Playlist में जाइए, सभी मैंने थ्योरी सेशन अच्छे से पढ़ाया हुआ है। एंड दोस्तों, चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ, समय नष्ट न करते हुए। और सभी क्वेश्चन आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एक एक क्वेश्चंस को ध्यान से देखिए, मैं छांट छांट के क्वेश्चंस ला रही हूँ और डेली बेसिस से फ्री में ऐसा कराने वाला कोई नहीं है। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा के उद्देश्यों में नया दृष्टिकोण शामिल है। The objective of physical education include the new approach. दोस्तों, यहाँ पे कॉग्निटिव एरिया यानी कि संज्ञानात्मक क्षेत्र, साइकोमोटर एरिया मनोचालक क्षेत्र, अफेक्टिव एरिया प्रभावित क्षेत्र, ये सभी के सभी शारीरिक शिक्षा के उद्देश्यों में नया दृष्टिकोण में शामिल है। इस नया दृष्टिकोण को दिया कौन है दोस्तों, अगर पूछ देगा तो बेंजामिन ब्लूम ने दिया हुआ है। अगर क्वेश्चन इस तरीके से पूछा कि कॉग्निटिव, साइकोमोटर, अफेक्टिव ये तीन शारीरिक शिक्षा के उद्देश्यों को किसने दिया है, तो बेंजामिन ब्लूम ने दिया है। जिसमें से जो संज्ञानात्मक क्षेत्र है उसको उन्नीस सौ छप्पन में इन्होंने दिया है। संज्ञानात्मक क्षेत्र जो कॉग्निटिव एरिया होता है इसमें मानसिक क्षमताओं से संबंधित है। इसको ब्लूम ने छह भागों में बांटा है, बांटा है, ठीक है। इन्होंने इसको ब्लूम ने छह भागों में बांटा है दोस्तों। छह भागों में पहला इन्होंने बांटा है के यानी कि नॉलेज, ठीक है। और दूसरा इन्होंने बांटा है अंडरस्टैंडिंग यानी कि समझ। तीसरा इन्होंने बांटा है अप्लीकेशन यानी उसको प्रयोग करो, समझ लिए तो। उसके बाद इन्होंने कहा है एनालिसिस यानी कि उसको विश्लेषण करो। उसके बाद इन्होंने बांटा है विश्लेषण में अलग अलग चीज़ों पर ध्यान दिया जाता है कैटेगरी में। फिर वहाँ पे फिर इन्होंने बताया है कि आप विश्लेषण कर लिए तो आप संश्लेषण करो, सिंथेसिस यानी कि किसी एक निर्णय पर पहुँचो, ठीक है। समायोजन यानी जोड़ना होता है संश्लेषण का मतलब। फिर लास्ट में इन्होंने बताया है इवोल्यूशन यानी कि सब कुछ देखते समझते हुए एक मेन लक्ष्य यानी उद्देश्य की ओर और निर्णय लेना, ये इवोल्यूशन होता है। तो इन्होंने छह भागों में बांटा हुआ है, ज्ञान, समझ, अनुप्रयोग, विश्लेषण, संश्लेषण और मूल्यांकन। सबसे नीचे से ऊपर की ओर उन्होंने बांटा हुआ है। सबसे नीचे नॉलेज यानी ज्ञान है, सबसे ऊपर इवोल्यूशन यानी कि मूल्यांकन है। याद रखिएगा, जो बौद्धिक योग्यता व विकास के लिए उत्तरदायी है। भावनात्मक क्षेत्र जो अफेक्टिव एरिया होता है, इसमें जो है आपके जो भावनात्मक जैसे चीज़ है, जैसे कि आपने आपको किसी ने पुरस्कार दे दिया तो आपका उत्साह बढ़ गया, ठीक है। जैसे कि मुख्यतः खिलाड़ियों की उनकी उपयोगिता, रुचि, गुण ग्रहण, दृष्टिकोण, अपनी राय बनाने के बारे में सोचने और उन्हें स्पष्ट करने में मदद करता है। यह व्यक्ति को सामाजिक और भावनात्मक रूप से परिपक्वता से परिपक्वता की ओर ले जाने में सहायता करता है। तीसरा है उनको इनका मनोप्रेरक क्षेत्र यानी साइकोमोटर एरिया, जो साइकोमोटर एरिया होता है ये प्रेरक दक्षताओं, साइकोमोटर, ठीक है, मन और मोटर, मोटर समझते ही, मोटर शब्द आते ही आप गतिविधि, शारीरिक गतिविधियों पर ध्यान दीजिएगा। यह विकास और सुधार से संबंधित है प्रेरक दक्षताओं की। साइकोमोटर लर्निंग शारीरिक शिक्षा, अनुभवों और सामान्य मोटर योग्यता की उपलब्धियों के परिणाम और विभिन्न क्रियाकलापों की चुनिंदा दक्षताओं पर निहित है। साइकोमोटर क्षेत्र को दो भागों में बांटा गया है, ऑर्गेनिक डोमेन और मोटर डोमेन। ऑर्गेनिक डोमेन जो है शारीरिक फिटनेस से संबंधित है, स्वास्थ्य, ताकत, दमखम, स्टेमिना के साथ शारीरिक क्रियाकलापों के माध्यम से आते हैं, आ जाते हैं। और दूसरा इन्होंने बांटा है और साइकोमोटर डोमेन में मोटर डोमेन। मोटर डोमेन में मोटर मतलब गति, बॉडी कंट्रोल, विकास एवं तालमेल से संबंधित जो उसे शिष्ट, सहज और सक्षम बनाने में योग बनाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर दो है, एक राष्ट्रीय टीम का खिलाड़ी उत्तम परिणाम देने के लिए निरंतर प्रयास करे, इसके लिए उस टीम के कप्तान को विशेष रूप से कैसा होना चाहिए? तो दोस्तों टीम के कप्तान को हमेशा डेमोक्रेटिक यानी कि प्रजातांत्रिक होना चाहिए, याद रखिएगा, सबको एक समान देखने वाला। क्वेश्चन नंबर थ्री है कि सॉकर खेल में टीम द्वारा कितने टाइम आउट लिए जा सकते हैं? How many time outs can be taken by a team in soccer game? तो दोस्तों सॉकर यानी फुटबॉल में एक भी टाइम आउट नहीं दिया जाता है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्न में से कौन सा लक्षण हठ योग से संबंधित नहीं है? Which of the following is not related to hatha yoga? तो दोस्तों हठ योग ह से होता है पिंगला और ठ से होता है इड़ा। ह जो है पिंगला जो है दाएं नाक से संबंधित है, यानी कि सूर्य ऊर्जा गर्म प्रकृति का होता है, और जो ठ यानी कि ईड़ा जो बाएं नाक से होता है, जो चंद्र यानी कि चंद्र ऊर्जा यानी ठंडी प्रकृति का होता है बाईं नासिका से। तो इसमें जो है जैसे कि मैंने पढ़ा हुआ है कि हठ योग सिद्धों के ग्रंथों अथवा गोरखपंथियों में हठ योग से संबंध नाम से षटकर्म या नो नेति दूति नौली वस्ती त्राटक कपालभाति इसके अंतर्गत आता है, और इसके अंतर्गत कई मुद्राओं का उल्लेख है। इसमें शरीर शोधन या कुंडली जागरण में सहायता मिलता है। तो दोस्तों जैसे कि जो महर्षि पतंजलि का अष्टांग योग है, यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार धारणा ध्यान समाधि, उसमें से प्रथम चार जो है यम नियम आसन प्राणायाम, ये हठ योग में भी बताया गया है। हठ योग जो है शारीरिक और मानसिक शुद्धि एक करता है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन है कि हठ योग शारीरिक और मानसिक विकास के लिए विश्व की प्राचीनतम प्रणालियों में से एक है। तो इसमें मस्तिष्क संतुलन, प्राणायाम और आसन हठ योग से अंतर्गत आते हैं, बट शुद्धि क्रिया यहाँ पे नहीं आता है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे जैसे हम लोगों ने पढ़ा है कि प्राचीन जो हठ योग है उसमें शुद्धि क्रिया आता है, बट यहाँ पे क्वेश्चन में आंसर दिया हुआ है शुद्धि क्रिया नहीं आता है। अगर आप इस क्वेश्चन का एकदम करेक्ट बिना डाउट का अगर आंसर जानते हैं तो इस पर जरूर फोकस कीजिए, क्योंकि आयोग ने शुद्धि क्रिया को माना हुआ है।
बट बुक में बताया गया है कि शुद्धि क्रिया भी हठ योग से संबंधित है। हो सकता है मैंने अच्छे से न पढ़ा हो या बुक में अच्छे से न दिया हो, तो यदि आपको मालूम है तो इस क्वेश्चन का आंसर जरूर दीजिए। क्वेश्चन नंबर फाइव है, मछली में पाया जाने वाला महत्वपूर्ण पोषक तत्व है। Which important nutrient is found in fish? तो दोस्तों मछली में ओमेगा थ्री फैटी एसिड पाया जाता है। ठीक है, ओमेगा थ्री फैटी एसिड पाया जाता है। जो हमारा फैट होता है वो कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन के भिन्न मात्रा से मिलकर बना होता है। कार्बोहाइड्रेट की तुलना में इसमें कार्बन की संख्या अधिक होती है। यह लीवर, हड्डियों, पेशियों, एडिपोज टिश्यू, त्वचा के नीचे, गुर्दे के आसपास एकत्र होता है फैट। और फैट का रासायनिक नाम है लिपिड। और ऊर्जा देने के लिए ग्लिसरॉल और फैटी एसिड में टूटता है। ग्लिसरॉल जो है यकृत द्वारा ग्लूकोज में परिवर्तित करता है। और वसा ट्राइग्लिसराइड का बना होता है, जिसमें फैटी एसिड की तीन इकाई और ग्लिसरॉल की एक इकाई होती है। एक ग्राम वसा से 9.1 कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। यह शरीर को 20 से 30 परसेंट ऊर्जा वसा से प्राप्त होती है। वसा को दो भागों में बांटा गया है दोस्तों, saturated fat, unsaturated fat. Saturated जो होता है 20 डिग्री तापमान पर ठोस अवस्था में रहता है। जो अनसेचुरेटेड होता है वो 20 डिग्री तापमान पर तरल अवस्था में रहता है। हमारे लिए अच्छा अनसेचुरेटेड फैट होता है, जिसमें कोलेस्ट्रॉल के स्तर को नियंत्रण रखता है। अनसेचुरेटेड स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है। वनस्पतियों से प्राप्त वसाएँ होती है इसमें ज़्यादातर। तो दोस्तों अनसेचुरेटेड फैट हमारे लिए अच्छा होता है, सेचुरेटेड अच्छा नहीं होता है। अनसेचुरेटेड फैट में हमारा मोनो अनसेचुरेटेड और पॉली अनसेचुरेटेड दो आता है। इसके बारे में मैंने डिटेल में बताया हुआ है थ्योरी सेशन में। और इसमें omega three fatty acid, omega six fatty acid आता है अनसेचुरेटेड में, जिसमें आपके बादाम, काजू, मूंगफली, सूरजमुखी, सोयाबीन आदि सभी आते हैं। दोस्तों हमारे बॉडी के लिए अनसेचुरेटेड फैट जो एच डी एल अधिक होता है, एल डी एल कम होता है। जो कोलेस्ट्रॉल होता है दो प्रकार का होता है, H D L high density lipoprotein जो हमारे बॉडी के लिए अच्छा होता है, और दूसरा होता है L D L low density lipoprotein जो हमारे बॉडी के लिए अच्छा नहीं होता है। ठीक है, जो अनसेचुरेटेड फैट होता है उसमें एच डी एल अधिक होता है, हमारी बॉडी के लिए गुड फैट होता है। एल डी एल की मात्रा बढ़ जाए तो शरीर के लिए, स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं होता, घातक होता है। दोस्तों एक होता है ट्रांस फैट जो हाइड्रोजनेटेड होता है, जैसे कि डालडा, वनस्पति, बेकरी उत्पाद, फास्ट फूड, पिज्जा, पकौड़े, चिप्स आदि। ये संतृप्त की तरह कार्य करते हैं, यह हमारे लिए जहर के समान होता है, इसे ट्रांस फैट को कभी नहीं खाना चाहिए और सबसे अधिक अनसेचुरेटेड फैट खाना चाहिए। ठीक है, जैसे omega three, omega six fatty acid. और सेचुरेटेड पर नियंत्रण रखना चाहिए और जो ट्रांस फैट है हमेशा के लिए प्रतिबंधित कर देना चाहिए, कभी नहीं खाना चाहिए, याद रखिएगा। और वसा प्राप्ति के जो स्रोत हैं वो दो हैं, एक एनिमल फैट्स है, एक वेजिटेबल फैट्स है। एनिमल फैट्स में मक्खन, घी, चर्बी, तेल, सभी जंतुओं के मांस, ये विटामिन डी ई के के अच्छे स्रोत होते हैं, ये भी याद रखिएगा। और जो वेजिटेबल फैट हैं उसमें पेड़ पौधे, बीजों आदि से प्राप्त होने वाली, जैसे कि सरसों, नारियल, मूंगफली, सूरजमुखी, सोयाबीन, तिल, ठोस रूप में जैसे काजू, बादाम, पिस्ता, अखरोट, जंतु वसा की अपेक्षा कम इस पोषक तत्व होते हैं, बट ये हमारे लिए गुड फैट एच डी एल वाले होते हैं, हमारे लिए बेस्ट होते हैं वेजिटेबल फैट्स।
दोस्तों वसा के कार्य क्या होता है? फैट जो है वो संग्रहित वसा के रूप में, स्टोर वसा के रूप में कार्य करता है, अंगों पर आवरण बनाकर हमारी रक्षा करता है, हार्मोन व एंजाइम का निर्माण करता है और फैट सोल्यूबल विटामिन को एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने में मदद करता है और प्रोटीन की बचत तथा कार्बोहाइड्रेट की कमी पर वसा ऊर्जा का स्रोत का मुख्य कार्य करता है। यदि बॉडी में कार्बोहाइड्रेट कम पड़ गया तो उस समय वसा जो है ऊर्जा देता है, ठीक है। और वसायुक्त साइनोवियल, जब वसा की मात्रा कम हो जाती है दोस्तों तो हमारे जो बॉडी में ज्वाइंट होते हैं हड्डियों को, वहाँ पे साइनोवियल द्रव होता है। साइनोवियल द्रव जो है वसा की कमी से कम होने लगता है, जिससे हड्डियों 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 में जो है फिसलन टकराहट होने लगती है। तो हड्डियों की जो है लुब्रिकेट के लिए वसा बहुत ज़रूरी है। यह एडिपोज टिश्यू के नीचे एकत्र होकर शरीर को सुंदर और सुडौल बनाता है। याद रखिएगा, इतनी सारे मैंने बता दिया, इसमें बहुत सारा टाइम ले लिया मैंने आपका। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्न में से कौन शुद्धि क्रिया नहीं है? तो दोस्तों षटकर्म यानी शुद्धि क्रिया जो है वो छः होते हैं, नेति, धोती, नौली, वस्ती, कपालभाति, त्राटक। तो यहाँ पे नेति है, कपालभाति है, धोती है, कुंभक नहीं है। तो कुंभक प्राणायाम के अंतर्गत आता है, एक घटक है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो दोस्तों यह नई दिल्ली में स्थित है। क्वेश्चन नंबर एट है कि टेबल टेनिस खेल किस टेबल टेनिस किस देश का राष्ट्रीय खेल है? तो दोस्तों चीन का राष्ट्रीय खेल है, आप सबको पता है। टेबल टेनिस जो है चीन का राष्ट्रीय खेल है। एंड ब्राजील का राष्ट्रीय खेल फुटबॉल है, जापान का आपका जूडो है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, स्ट्राइकर शब्द किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों स्ट्राइकर शब्द जो है वो फुटबॉल से संबंधित है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर टेन है कि ओलंपिक का सर्वाधिक आठ बार हॉकी का स्वर्ण पदक का खिताब निम्न में से किस देश ने जीता? तो दोस्तों वह है भारत, वो भी कब? हॉकी में जीता। और 1928 से पहली बार हॉकी का स्वर्ण पदक जीता और अंतिम बार स्वर्ण पदक 1980 में जीता। यानी कि अभी तक जो है भारत ने हॉकी में कुल तेरह पदक जीते हैं दोस्तों। कितने? तेरह। आठ स्वर्ण इन्होंने जीता है, प्लस एक रजत पदक, प्लस चार कांस्य पदक। आठ स्वर्ण उन्नीस सौ अट्ठाईस से लगातार उन्नीस सौ अस्सी लास्ट में स्वर्ण पदक जीता, बीच में उन्नीस सौ साठ में रजत पदक जीता, उसके बाद उन्नीस सौ अड़सठ, उन्नीस सौ बहत्तर, दो हज़ार बीस टोक्यो ओलंपिक और दो हज़ार चौबीस पेरिस फ्रांस, इस चारों में जो है चार कांस्य पदक जीता। कुल तेरह पदक अभी तक भारत ने ओलंपिक में हॉकी में जीता है।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, क्रिकेट का पहला विश्व कप कब हुआ? When was the first cricket world cup held? तो दोस्तों क्रिकेट का पहला विश्व कप हुआ 1975 में। कब हुआ? 1975 में इंग्लैंड में हुआ। पहला क्रिकेट विश्व कप वेस्ट इंडीज ने ऑस्ट्रेलिया को फाइनल में हराया था, ठीक है। और 2023 का क्रिकेट विश्व कप कहाँ पे संपन्न हुआ था? तो 2023 में जो क्रिकेट वर्ल्ड कप था वो ऑस्ट्रेलिया ने जीता और ऑस्ट्रेलिया ने 19 नवंबर 2023 को अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम भारत में ही हुआ और फाइनल मैच में भारत को छः विकेट से हराया था। ऑस्ट्रेलिया 2023 में छठा बार विश्व कप क्रिकेट जीता है। क्वेश्चन नंबर बारह है, फुटबॉल में गेंद का वजन कितना होता है? तो दोस्तों आप सबको पता है तीन सौ छियानवे से चार सौ तिरपन ग्राम होता है फुटबॉल में गेंद का जो वजन होता है, वेट होता है तीन सौ छियानवे से चार सौ तिरपन ग्राम होता है, यानी कि चौदह से सोलह ओंस, यानी फुटबॉल की परिधि जो है डायमीटर होता है सत्ताईस से अट्ठाईस इंच। क्वेश्चन नंबर तेरह है, भारत ने पहली बार ओलंपिक में कब भाग लिया? तो दोस्तों अगर ऐसा क्वेश्चन उन्नीस सौ यहाँ पे होता, उन्नीस सौ पेरिस फ्रांस, तो उन्नीस सौ पेरिस फ्रांस आपका राइट आंसर हो जाता। यहाँ पे उन्नीस सौ नहीं है तो उन्नीस सौ अट्ठाईस आपका हो जाएगा, क्योंकि पहली बार भारत ने ओलंपिक में भाग लिया था उन्नीस सौ पेरिस फ्रांस में, जिसमें ब्रिटिश मूल के नॉर्मन प्रिचार्ड ने कांस्य पदक जीता था दोस्तों। लेकिन यहाँ पे जब उन्नीस सौ नहीं है तो उन्नीस सौ अट्ठाईस राइट हो जाएगा, क्योंकि आधिकारिक रूप से भारत ने ओलंपिक में भाग उन्नीस सौ अट्ठाईस में लिया था, जबकि और आधिकारिक रूप से उन्नीस सौ बीस में लिया था। क्वेश्चन नंबर चौदह है, लॉर्ड्स का मैदान कहाँ स्थित है? तो दोस्तों लॉर्ड्स का मैदान जो है वह इंग्लैंड में स्थित है। लॉर्ड्स के मैदान इंग्लैंड में स्थित है। यहीं पर प्रथम विश्व कप क्रिकेट उन्नीस सौ पचहत्तर का फाइनल मैच खेला गया था। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, महान फुटबॉल खिलाड़ी डिएगो मैराडोना किस देश के हैं? दोस्तों ये अर्जेंटीना के महान फुटबॉल खिलाड़ी थे। क्वेश्चन नंबर सोलह है, बीच वॉलीबॉल के एक टीम में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है दोस्तों? तो बीच वॉलीबॉल में एक टीम में खिलाड़ियों की संख्या दो है, दोनों टीमों में दोनों तरफ दो दो खिलाड़ी खेलते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह है कि केंद्रीय तंत्रिका तंत्र को उत्तेजित करने वाला दवा कौन सा है? Which drug drugs stimulate is central nervous system? तो सेंट्रल नर्वस सिस्टम को उत्तेजित करने वाला है आपका इसमें एम्फेटामाइन। कौन है? एम्फेटामाइन। ठीक है, तो स्टिमुलेंट्स के अंतर्गत कौन आता है? स्टिमुलेंट्स उत्तेजक के अंतर्गत आपके दवाओं के एक समूह से संबंधित है स्टिमुलेंट्स। एक व्यक्ति को तत्परता, एकाग्रता, दर्द का आभास न होना इसका फायदा होता है। शरीर को मानसिक रूप से उत्तेजित करते हैं। इसके अंतर्गत साइकोमोटर स्टिमुलेंट्स, सिम्पैथो मेमेटिक एमिन्स तथा सीएनएस को उत्तेजित करने वाले दवा आते हैं। ये प्रतिक्रिया समय को अच्छा करते हैं तथा थकावट की अनुभूति को कम करते हैं। इसके अंतर्गत आपका एम्फिटामाइन यानी कि स्टिमुलेंट उत्तेजक के अंतर्गत, जो सीएनएस उत्तेजक के अंतर्गत amphetamine, cocaine, caffeine, ephedrine, methyl hexamine, beta agonist आदि आते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह है, स्ट्राइकर शब्द किस खेल से संबंधित है? दो बार रिपीट हो गया, आपको पता है ये फुटबॉल से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर बीस है, किस वर्ष में सचिन तेंदुलकर को भारत रत्न सम्मान से सम्मानित किया गया? दोस्तों तो 1914 में इनको भारत रत्न से सम्मानित किया गया। कब सम्मानित किया गया? 1914 में। भारत का सर्वोच्च जो है पुरस्कार होता है भारत रत्न। क्वेश्चन नंबर बीस है, फुटबॉल खेल में के प्रारंभ में गेंद कब खेल में यानी प्ले इन में होता है? तो दोस्तों ये कब होता है? जब गेंद की गेंद जो है अपनी परिधि भार से आ, दूर आगे जाती है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट है। गेंद अपनी परिधि भर से दूर आगे जाने पर प्ले इन में होता है। जैसे फुटबॉल के खेल में जब गेंद गोल लाइन को छू ले या टच कर दे या जमीन के संपर्क में या इसके ऊपर हवा में जाए या पूर्णतः पार कर जाए गोल लाइन को, तो गेंद खेल के बाहर यानी बॉल आउट ऑफ प्ले माना जाता है। ऐसी स्थिति में रेफरी द्वारा खेल रोक दिया जाता है। इसके अतिरिक्त मैदान में हमेशा गेंद खेल में यानी प्ले इन में होती है। खेल के प्रारंभ में जब गेंद अपने परिधि भाग से दूर आगे जाती है अर्थात किक ऑफ लेने पर गेंद स्पष्ट रूप से स्थान परिवर्तन करे तो इसे खेल में माना जाता है। किक ऑफ लेने वाला खिलाड़ी गेंद पर दोबारा प्रहार तब तक नहीं कर सकता जब तक कि दूसरे खिलाड़ी द्वारा उसे खेल न लिया गया हो। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, पावर ऑन एक्सप्लोसिव के लिए प्रशिक्षण की विधि कहलाती है। The method method of training for power of on explosive is called. तो दोस्तों एक्सप्लोसिव यानी कि विस्फोटक शक्ति की बात कर रहा है तो ये आपका प्लायोमेट्रिक्स आपका राइट आंसर हो जाएगा। प्लायोमेट्रिक्स एक विशेष प्रशिक्षण विधि है जिसके द्वारा पावर ऑन एक्सप्लोसिव या ताकत या विस्फोटक शक्ति बढ़ाई जाती है। इसमें तेज इंसेंटिव सिकुड़न के द्वारा शक्तिशाली मांसपेशियां खिंचाव पैदा किया जाता है जो व्यक्ति की विस्फोटक प्रतिक्रिया बढ़ाते हैं। इसमें दोस्तों जगह जगह पर बेंच होता है, ठीक है, इस बेंच से नीचे कूदना होता है, फिर दूसरे बेंच पे चढ़ना होता है। क्वेश्चन नंबर बाईस है कि दिन में से किस विटामिन किसमें विटामिन सी है? दोस्तों विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक अम्ल है और इसके कमी से स्कर्वी हो जाता है। इसमें इस ऑप्शन में जो है आपका हरी मिर्च में विटामिन सी है, ठीक है। इसमें मुख्य स्रोत आंवला होता है सबसे अच्छा, और फिर नींबू, मौसमी, नारंगी एंड हरी मिर्च आदि।
क्वेश्चन नंबर तेईस है, जॉन्डिस रोग यानी पीलिया में कौन सा कार्बनिक सर्वाधिक लाभकारी होता है? तो दोस्तों इसमें जो है गन्ना जो है सबसे अच्छा होता है जॉन्डिस यानी पीलिया रोग के लिए। और पीलिया रोग जॉन्डिस जो है यकृत यानी कि लीवर को प्रभावित करता है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, किसी खेल में सीखा गया कौशल अन्य खेल को सीखने में सहायता कर रहा है तो उसे हम क्या कहते हैं दोस्तों? ट्रांसफर लर्निंग तीन प्रकार का होता है, पॉजिटिव, नेगेटिव और शून्य स्थानांतरण। जब पहले से सीखा गया खेल अन्य खेल को सीखने में, नया खेल सीखने में सहायता कर रहा है तो उसको हम सहायक स्थानांतरण या पॉजिटिव स्थानांतरण कहते हैं। अगर सहायता नहीं कर रहा है, बाधा उत्पन्न कर रहा है तो निगेटिव स्थानांतरण। अगर नहीं सहायता, ना ही सहायता कर रहा है ना तो बाधा उत्पन्न कर रहा है तो शून्य स्थानांतरण कहते हैं। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच में पावर प्ले कौन सी साइड लेता है? तो इसमें ऑप्शन नंबर सी राइट होगा, बैटिंग और बॉलिंग दोनों साइड लेंगे। एक दिवसीय मैच में पावर प्ले बीस ओवर का होता है जिसमें बैटिंग तथा बॉलिंग दोनों टीम पावर प्ले ले सकती है। अंतिम पाँच ओवर का पावर प्ले बैटिंग साइड लेती है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के अध्यक्ष का चुनाव कितने वर्षों के लिए होता है? तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की जो चुनाव होता है वो आठ वर्ष के लिए होता है। तेईस जून अठारह सौ चौरानवे पेरिस के सरबोन नामक स्थान पर बैरन पियरे डी कुबर्टिन ने आईओसी की स्थापना किया था। इसका मुख्यालय लुसाने स्विट्जरलैंड है और इसमें उस समय चौदह सदस्य थे, वर्तमान में सत्तर सदस्य हैं। आईओसी आईओसी का अध्यक्ष का चुनाव आठ वर्ष के लिए होता है और वर्तमान अध्यक्ष हैं थॉमस बाक। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, क्रिकेट खेल में स्टंप की चौड़ाई कितनी होती है दोस्तों? तो क्रिकेट जो है, जो स्टंप्स होते हैं बाईस गज की दूरी पर दोनों ओर गाड़े जाते हैं और जिसमें जो है स्टंप की जो तीन स्टंप होते हैं जिसमें परस्पर जो चौड़ाई होती है आपके नौ इंच होती है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, बास्केटबॉल खेल का समय होता है तो दस दस मिनट के चार क्वार्टर्स होते हैं, दस दो दस, फिर पंद्रह मिनट का मध्यांतर, फिर दस दो दस, ठीक है, दस मिनट के चार क्वार्टर्स आपके राइट आंसर होंगे। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, प्राणायाम में रेचक का क्या अर्थ है? तो प्राणायाम के तीन घटक होते हैं, पूरक, कुंभक और रेचक। पूरक क्या होता है? श्वास को धीरे धीरे अंदर लेना, पूर्ण रूप से भरना है, पूरक होता है। फिर दूसरा होता है कुंभक, श्वास को अंदर लेने के बाद उसको कुछ देर तक रोके रखना। तो कुंभक दो प्रकार का होता है, बाह्य कुंभक, आंतरिक कुंभक। अंदर श्वास को रोके रखना आंतरिक कुंभक और बाहर सांस को रोके रखना बाह्य कुंभक कहलाता है। तो तीसरा होता है रेचक, श्वास को धीरे धीरे बाहर छोड़ने को हम कहते हैं रेचक। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा श्वास को छोड़ना, ऑप्शन नंबर बी।
क्वेश्चन नंबर तीस है, निम्न में से कौन सा आइसोटोनिक प्रशिक्षण के अंतर्गत आता है? आइसोटोनिक प्रशिक्षण, आइसो मतलब सेम, टोनिक मतलब तनाव, यानी सेम तनाव होता है। मांसपेशियों की लंबाई घटती है बढ़ती है, दो प्रकार का होता है, कंसेंट्रिक इसेंट्रिक। लंबाई घटती है तो उसे कंसेंट्रिक कहते हैं, बढ़ती है तो उसे इसेंट्रिक कहते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे खड़े होकर दीवार को पुश करना, रोमन रिंग पकड़ना, राइफल पकड़ना, ये तीनों आइसोमेट्रिक में है, जिसमें लंबाई घटती है ना बढ़ती है, सेम लंबाई होती है, कोई गति नहीं होती, ठीक है। तो यहाँ पे तीनों है आपके आइसोमेट्रिक के, जबकि वेट ट्रेनिंग में जो है इसमें लंबाई घट रही है और बढ़ रही है, आइसोटोनिक के अंतर्गत आएगा। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, प्रशिक्षण कार्यक्रम में एथलीट की खुराक में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा कितनी होनी चाहिए? The amount of carbohydrate in an athlete diet during a training programme should be. तो दोस्तों ये साठ से पैंसठ परसेंट ऊर्जा हमारे शरीर को कार्बोहाइड्रेट से प्राप्त होती है एथलीट को, और पंद्रह से बीस परसेंट प्रोटीन से, पच्चीस से तीस परसेंट वसा से। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, लंबी कूद में प्रथम स्थान के लिए टाई है, यानी बराबर हो गए, दोनों का पिछला कूद भी टाई है, क्या निर्णय होगा? तो इस कंडीशन में निर्णय क्या होगा दोस्तों? इस कंडीशन में निर्णय ये होगा कि दोनों को एक कूद का और मौका दिया जाएगा, ठीक है, उसके बाद निर्णय होगा। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, वृद्धि को प्रभावित करने वाले कारक है, the factor the affects growth. तो ग्रोथ को जैसे अनुवांशिकता, जेनेटिक्स कारण भी होते हैं, पर्यावरण आपका कैसा है, शुद्ध है कि अशुद्ध है, इसको भी निर्भर करता है, इन्वायरमेंट भी, ठीक है, जलवायु कैसी है, गर्म है कि ठंडी है, यानी कि क्लाइमेट भी। तो यहाँ पे तीनों चीज़ मैटर करता है, ऑल ऑफ the above आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, फास्टबरी फ्लॉप टाइटल किस इवेंट्स की तकनीक है? आप सबको पता है यह हाई जंप की है। उन्नीस सौ अड़सठ में फास्टबरी फ्लॉप ने इसका खोज किया था। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, वर्टिकल जंप का प्रयोग होता है। तो दोस्तों वर्टिकल जंप में हमारा एक्सप्लोसिव पावर ऑफ लेग का जो है परीक्षण किया जाता है, और इसमें बास्केटबॉल खेल के लिए ऑफ शॉट, वॉलीबॉल में ब्लॉकिंग करना, रोप जंपिंग, इन सभी में वर्टिकल जंप का प्रयोग होता है। जैसे वर्टिकल जंप में होता क्या है, ये आपका नीचे फर्श है, यहाँ पे ये दीवार है, दीवार में एक चिन्ह लगा दिया जाता है और जो आदमी है वो क्या करता है, छलांग मार करके ऊपर उसको छूता है, ठीक है। तो वो वर्टिकल जंप में एक्सप्लोसिव पावर ऑफ लेग को मेजर किया जाता है और इसमें ये सभी क्रियाओं में मदद करता है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है कि शारीरिक शिक्षा के पाठ्यक्रम में किस बात का ध्यान रखना आवश्यक नहीं है। दोस्तों बच्चों की आवश्यकता को हम ध्यान देंगे, चिल्ड्रंस नीड को, वित्त सुविधाएं कैसी हैं, फाइनेंस एंड फैसिलिटीज, शारीरिक शिक्षा के उद्देश्य, objective of physical education, but धार्मिक सुधार यहाँ पे ध्यान देना आवश्यक नहीं है।
क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, पांच टीमों की लीग फिक्सचर में कि, कुल कितने मैच होंगे? लीग यानी कॉम्बिनेशन राउंड रॉबिन टूर्नामेंट। तो राउंड रॉबिन टूर्नामेंट जो लीग टूर्नामेंट होता है इसमें जो है दो प्रकार के होता है, सिंगल लीग, डबल लीग। और इसमें फिक्सचर जाने की तीन विधियाँ होती हैं, cycle, tabular and staircase method. तो लीग टूर्नामेंट में सिंगल लीग में ज्ञात करने का सूत्र होता है N N minus one upon two, N N minus one upon two. तो डायरेक्ट ना सिंगल पूछा है ना डबल पूछा है। अगर सिंगल्स के साथ आप या ज्ञात करेंगे इसको तो सूत्र हो जाएगा N N minus one upon two, यानी कि पांच टीम है तो पाँच गुणे पाँच माइनस वन अपान टू, यानी कि पाँच गुणे चार अपान टू, यानी कि बीस गुणे दो, यानी दस दूना बीस। ठीक है, सिंगल से निकालेंगे तो दस आएगा। डबल लीग का सूत्र होता है एन एन माइनस वन, तो वहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, तो सिंगल लीग के हिसाब से आंसर क्या होगा दोस्तों, सिंगल लीग के हिसाब से दस आंसर आ जाएगा एंड डबल लीग के हिसाब से पाँच गुणे पाँच माइनस वन, ठीक, तो पाँच गुणे चार यानी कि बीस आ जाएगा। डबल लीग के हिसाब से क्या होगा, बीस आंसर होगा। ठीक है, यहाँ पे दस आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, किसी टेस्ट के चयन के लिए क्या मानदंड आवश्यक है? तो, तो good criteria of good test दोस्तों मैंने अच्छे से बताया हुआ है, टेस्ट मेजरमेंट इवैल्यूएशन वाले Playlist में जाइए। इसके लिए तीन चीज़ें होती हैं, एक साइंटिफिक वैलिडिटी यानी वैज्ञानिक प्रमाणिकता, प्रशासनिक दृष्टिकोण से उपयुक्त हो, एडमिनिस्ट्रेटिव सुटेबिलिटी हो, शैक्षणिक प्रयोग हो, एजुकेशनल एप्लीकेशन हो। इन तीनों चीज़ें होती हैं क्राइटेरिया ऑफ गुड टेस्ट में, जिसमें से वैज्ञानिक प्रमाणिकता के अंतर्गत reliability, validity, objectivity, norms, standard आते हैं। इस सीक्वेंस के आधार पर BPSC TRE 3 में क्वेश्चन पूछा हुआ था दोस्तों। तो दोस्तों ये था आज के सेशन में अड़तीस MCQ questions. I hope कि आपको सभी क्वेश्चन समझ में आए होंगे। जिस भी क्वेश्चन में डाउट होगा निश्चिंत पूर्वक आप कमेंट करिए और उसका डिस्कशन करिए और सही आंसर ढूंढने की कोशिश करिए और तभी आप सफल होंगे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।